रीवा ने इस बार तोड़ी अपनी चुप्पी और सुनाई अक्का साहिब को खरी खोटी बातें और यहीं पर आएगा सीरियल। Ghum Hai Kisi Ke Pyaar Mein में ज़बरदस्त ट्रैक। जी हाँ दोस्तों, अब शो के अपकमिंग ट्रैक में अब आप देखेंगे कि जहाँ इस बार अक्का साहेब गुड़ी पड़वा की पूजा के लिए काफ़ी ज़्यादा एक्साइटेड होती हैं, क्योंकि इस बार वो रीवा को ईशान के साथ पूजा करवाना चाहती हैं, क्योंकि हल्दी कुमकुम की रस्म वाले दिन सभी ने ईशान के साथ रस्में निभाने से साफ साफ मना कर दिया था। तो वहीं अक्का साहेब रीवा से कहती हैं कि वो ईशान के साथ पूजा करे कि तभी अश्मिता अक्का साहेब को ऐसा करने से रोक लेती है और समझाते हुए नजर आने वाली है कि अक्का साहेब आप घर की बड़ी हैं, आप आपसे ज़्यादा रीति रिवाज निभाना कोई नहीं जानता है, तो आपको पूजा की रस्में उसके हिसाब से ही निभानी चाहिए। कहीं ऐसा ना हो कि एक गलती हम सब पर भारी पड़ जाए और चिन्मय की तरह हम ईशान को भी खो दें। वेल, अब शो के अपकमिंग ट्रैक में अब आप देखेंगे कि जहां अस्मिता के समझाने पर अक्का साहेब की आंखें खुल जाती हैं और जिसके बाद वो ईशान और सभी को गुड़ी पड़वा की पूजा साथ में करने को कहती हैं। तो वहीं सभी और ईशान मिलके पूजा करने वाले हैं और जिसके बाद सभी शिखा को देख लेती है किसी से चोरी छुपे बातें करते हुए, जहां सभी के सामने उस दिन स, उस दिन की सच्चाई आ जाती है कि शिखा उस दिन बाहर गई थी अपने पति चिन्मय से मिलने के लिए। तो वही शिखा की बातें सुन के सभी को तगड़ा झटका लगते हुए नजर आने वाला है। वेल, अब शो के अपकमिंग ट्रैक में अब आप देखेंगे कि जहां सभी अपने मन में ये बात सोच रही होगी कि अगर चिन्मय दादा इसी शहर में रहते हैं तो वो अपने घर में क्यों नहीं रहते हैं, क्यों किसी पार्टी फंक्शन में और या फिर पूजा में नहीं आते हैं, ऐसी कौन सी बात है जो वो अपने घर और परिवार वालों से दूर रहते हैं। तो वही सभी अश्मिता के पास जाती है और उससे चिन्मय के बारे में पूछते हुए नजर आने वाली है, जहां सभी के सामने ये बड़ा खुलासा हो जाता है कि चिन्मय एक अय्याश और बिगड़ा हुआ लड़का है और उसकी इन्हीं हरकतों की वजह से राव साहेब ने गुस्से में आके उसे घर से बाहर निकाल दिया था और इसी वजह से वो आज तक घर वापस नहीं लौटा है। तो वही दोस्तों, सभी शिखा के लिए ये बड़ा फैसला करती है कि वो वापस चिन्मय को घर ला के ही रहेगी। तो वहीं दोस्तों, क्या सभी चिन्मय को वापस ला पाएगी भोसले निवास और जीत पाएगी अक्का साहेब का दिल, ये जानने के लिए आप सब बने रहिए हमारे साथ। वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।